Yogesh Technical को Subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें यूज़फुल वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम एक 300 litre hard top type deep freezer को रिपेयर करेंगे। आज हम इसके अंदर एपरेटर कोयल नहीं लगाएंगे, वह कंडेंसर को भी नया लगाएंगे। वह तमाम उन बातों पर आज हम विचार करेंगे जो एक अच्छी प्रैक्टिस हो सकती हैं और जो एक बैड प्रैक्टिस हो सकती है। ये सभी तमाम बातें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन भी करता रहूँगा और हम इसमें कौन सा Capillary नंबर यूज़ करेंगे और कितने फुट पाइप इस्तेमाल करेंगे एपरेटर व कंडेंसर के लिए, ये सभी तमाम बातें मैं आपको बताऊंगा। वह आप जो कंप्रेसर इसमें लगा हुआ है दोस्तों, इसके अंदर टी एच के तेरह चौहत्तर Y F S compressor low back pressure का लगा हुआ है। इसकी जगह आप अन्य कौन से कंप्रेसर इस्तेमाल कर सकते हैं, वो सभी बातें मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने की पूरी कोशिश करूंगा। मैं आपको इसका जो ओरिजिनल Data है वो भी बताऊंगा और जो हम इसके ऊपर Data यूज़ करेंगे वो भी आप वीडियो में देखते रहिएगा। उसके बाद हम इसकी जो हमारी बुरी प्रैक्टिस है और अच्छी प्रैक्टिस है उनके बारे में भी हम बात करेंगे तथा वो तमाम बातें जिसके जानने की आपकी जिज्ञासा रहती है वो सभी बातें मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने की पूरी कोशिश करूंगा। क्योंकि दोस्तों जब तक हम किसी कार्य को ना कर लें या ना करता हुआ देख लें तब तक हम उसके बारे में संतुष्ट नहीं हो पाते, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बन रहिएगा। आज एक बहुत ही अच्छा वीडियो होने वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इस Deep Freezer के बारे में थोड़ा एक्सप्लेन कर दूं। दोस्तों यह 300 लीटर का एक Deep Freezer है। इसके अंदर टी एच के तेरह छिहत्तर वाई एफ एस लगा हुआ है। नॉर्मली दोस्तों जो 300 लीटर तक के Deep Freezer होते हैं उनके अंदर 600 बी टी यू तक के कंप्रेसर का इस्तेमाल किया जाता है। चाहे आप किसी भी कंपनी का कंप्रेसर इस्तेमाल कर लीजिए, 300 लीटर तक के Deep Freezer में उसकी बी टी यू 600 होनी चाहिए और वो लो बैक प्रेशर का ही होना चाहिए, यह आपको जानना आवश्यक है। अब मैं आपको इस कंप्रेसर के बारे में और Data बताता हूं। दोस्तों यह एक बटे छः हॉर्स पावर कंप्रेसर है दोस्तों और इसका डिस्प्लेसमेंट है 6.9 और इसकी बी टी यू छः सौ है और पावर वाट एक सौ तरतालीस है और ये एम्पेयर 1.2 लेता है और ये सी एस आई आर यानी कि capacitor start induction run circuit का कंप्रेसर है। दोस्तों अगर आपको ये कंप्रेसर उपलब्ध नहीं हो पा रहा तो आप इसकी जगह के सी एन तीन सौ बहत्तर एल ए जी लगा सकते हैं दोस्तों, वो भी छः सौ बी टी यू का है और एक सौ उनसठ वाट का है। अगर आपको ये भी नहीं मिल पा रहे तो आप एल जी का एम ए उनहत्तर एल ए जी लगा सकते हैं या फिर एम ए बहत्तर L B E G compressor लगा सकते हैं। दोस्तों ये कंप्रेसर आप इनकी जगह लगा सकते हैं।
अगर आपको ये भी कंप्रेसर उपलब्ध नहीं हो पा रहे तो आप डैनफोस कंपनी का F R eight point five G लगा सकते हैं या फिर N L seven point three F T लगा सकते हैं। अगर आपको ये भी नहीं उपलब्ध हो पा रहा तो आप दोस्तों एम्ब्रोको कंपनी का इकतीस सत्रह जेड लगा सकते हैं या फिर एन बी ग्यारह सत्रह जेड लगा सकते हैं। इन अन्य कंप्रेसर की जगह आप ये चेंज कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं इसके ओरिजिनल डाटा के बारे में। दोस्तों जो यह कंप्रेसर है आप इन्हें 300 लीटर तक के hard top type deep freezer में लगा सकते हैं और 200 लीटर तक के glass top type deep freezer में लगा सकते हैं। दोस्तों इसके अंदर जो एवैपोरेटर के लिए पाइप इस्तेमाल की जाती है वो अगर आपका कंडेंसर स्किन है जैसा कि आप अभी चित्र में देख रहे हैं तो इसमें हम पाँच बटे सोलह की लगभग 80 फुट पाइप का इस्तेमाल करेंगे एवैपोरेटर के लिए। लेकिन जो आज हम पाइप इस्तेमाल कर रहे हैं वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। आज हम इस Deep Freezer के अंदर एक बटे चार की साइज का पाइप का इस्तेमाल करेंगे, यानी कि क्वार्टर की पाइप को हम एवैपोरेटर के लिए इस्तेमाल करने जा रहे हैं, जो लगभग कम ही की जाती है। उसका भी एक कारण है, वो भी मैं आपको आगे वीडियो में एक्सप्लेन करते जाऊंगा ताकि आपकी नॉलेज में इजाफा हो सके। और दोस्तों जो इसका कंडेंसर इस्तेमाल किया जाता है वो लगभग 15 फुट सहायक कंडेंसर और 85 फुट मेन कंडेंसर का इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी पाइप का साइज होता है एक बटे चार। और इसके अंदर जो Capillary इस्तेमाल की जाती है दोस्तों वो होती है जीरो पॉइंट जीरो इकतीस गुना तेरह फुट एक Capillary. अगर आपका कंडेंसर स्किन टाइप है यानी कि उसकी बॉडी के अंदर कंडेंसर है, जैसा कि आप इस Deep Freezer के अंदर देख पा रहे हैं। लेकिन आज हम इस Deep Freezer के अंदर एपरेटर के लिए एक बटे चार की पाइप के साइज़ का इस्तेमाल करेंगे और कंडेंसर के लिए हम 300 लीटर तक के किसी भी सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर कंडेंसर को इस्तेमाल करेंगे। वो आपको बाज़ार से बना बनाया मिल सकता है, इसके लिए आपको मशक्क़त करने की ज़रूरत नहीं है। और जो डाटा मैंने आपको बताया है इस डाटा के साथ आपको इसके अंदर गैस चार्ज लगभग 350 ग्राम का करना होता है। ये था दोस्तों इसका ओरिजिनल डाटा। अब हम स्टेप बाय स्टेप आप कार्य को देखते रहें और उसके रिजल्ट को भी मैं आपको बताऊंगा लास्ट में कि इसका जो हमारा रिजल्ट आया है वो क्या रहा और वो जो बैड प्रैक्टिस है वो भी हम डिस्कस करेंगे वीडियो के मध्य में ही। ये सभी बातें चलती रहेगी। ये एक सहायक वीडियो है ताकि आप इसके बारे में कुछ थोड़ा जान सकें और अपने कार्य को सही कर सकें। तो दोस्तों ये थी वो तमाम बातें जो हमारे कार्य में सहायक सिद्ध हो सकती हैं। अब हम आते हैं कि मेन पॉइंट पर जो कार्य हम कर रहे हैं। मैं आपको फिर बता देता हूं कि हमने इस Deep Freezer में एवैपोरेटर के लिए क्वार्टर की पाइप का इस्तेमाल किया है, जो कि हम बहुत कम करते हैं। लेकिन इस विषय पर काफ़ी क्यूरीज आती हैं दोस्तों की क्या हम क्वार्टर की पाइप को एवैपोरेटर के लिए इस्तेमाल करें, क्योंकि दोस्तों यह पाइप मोड़ने में आसानी से मुड़ जाती है, इसलिए टेक्नीशियन इस पाइप का इस्तेमाल ही ज़्यादा करना चाहता है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि जो रेफ्रिजरेंट होता है दोस्तों, उसके साथ लिक्विड ही नहीं बबल्स भी होते हैं जो कूलिंग को बढ़ाते हैं। और इस पाइप का डाया छोटा होने से उसका जो टेम्परेचर है माइनस में वो हम प्राप्त कर पाने में कई बार असमर्थ हो जाते हैं, इसलिए पाँच बटे सोलह की पाइप का ही इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, हमने इसमें 80 फुट क्वार्टर की पाइप का इस्तेमाल किया है एपरेटर के लिए, और कंडेंसर के लिए हमने इसमें 300 लीटर तक के रेफ्रिजरेटर का कंडेंसर इस्तेमाल किया है। और हमने इसके अंदर जो Capillary इस्तेमाल की है दोस्तों, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। वो भी हमने जीरो पॉइंट जीरो इकतीस गुना तेरह फुट एक Capillary का इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों, जो सबसे अच्छी इसकी प्रैक्टिस होती है, कभी भी हम Deep Freezer पर काम करते हैं जिसके अंदर लीकेज की संभावनाएं होती हैं, सबसे अच्छा कार्य यह होता है कि आप उसके कंप्रेसर के तेल को अवश्य बदलें ताकि आपको चोकिंग की समस्या से दो चार ना होना पड़े। यह एक अच्छी प्रैक्टिस होती है। हाँ, कई बार हम जल्दबाजी में ऐसा नहीं करते तो हमें उसका खामियाजा बार-बार गैस को भरने का चुकाना पड़ता है। इसलिए आपको यह ध्यान अवश्य रखना चाहिए कि जब भी आपको लीकेज से संबंधित कोई Deep Freezer मिलता है और आप उसमें एपरेटर को चेंज कर रहे हैं तो उसके कंप्रेसर के ऑयल को अवश्य बदलें। यह मैं आपको यहाँ बताने जा रहा हूँ कि हम इसके अंदर आर एक सौ चौंतीस ए की बजाय हाइड्रोकार्बन रेफ्रिजरेंट का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि हमें आर एक सौ चौंतीस ए उपलब्ध नहीं हो पाई लॉकडाउन की वजह से, इसलिए हमने इसमें हाइड्रोकार्बन का इस्तेमाल किया है। लेकिन अगर आप कभी भी जब हाइड्रोकार्बन का इस्तेमाल करें तो आपको बहुत ही सावधानी से रेफ्रिजरेंट को भरना चाहिए, क्योंकि दोस्तों अगर हाइड्रोकार्बन ओवरफिल हो जाएगी तो आप उसे नहीं निकाल पाएंगे, जो कंप्रेसर के लिए नुकसानदायक साबित हो सकती है। दोस्तों, इसके लगभग चार पाइपर फ्रॉस्टिंग आ चुकी है, जो कि एक अच्छा साइन है कूलिंग के लिए, जिसे हम अपनी रेफ्रिजरेशन भाषा में अच्छा मानते हैं। दोस्तों, रही बात बैड प्रैक्टिस की, जब भी कभी भी आपके पास लीकेज वाला केस आए तो आप कंप्रेसर के तेल को अवश्य बदलें दोस्तों, और अच्छी तरह से ही उपकरण को वैक्यूम कराएं प्रोफेशनल वैक्यूम पंप से, और उचित Capillary का ही इस्तेमाल करें। ये सभी तमाम बातें आपको ध्यान में रखनी चाहिए किसी भी उपकरण पर कार्य करते हुए। और दोस्तों, बैक प्रेशर को भी हमें बहुत जो रेफ्रिजरेंट का निर्धारित होता है उसी हिसाब से भरना चाहिए, बाहर के वातावरण के हिसाब से। अच्छी तरह से वैक्यूम करवाएंगे तो बैक प्रेशर भी आपका कम आएगा, क्योंकि जब जब तापमान बढ़ेगा तो बैक प्रेशर भी ज़्यादा बढ़ेगा, जो उपकरण को ओवरलोड करता है, यानी कंप्रेसर को गर्म करता है। दोस्तों, लगभग मैंने आपको ओरिजिनल डाटा और जो डाटा हमने इस Deep Freezer पर इस्तेमाल किया वो सभी बता दिया है। आप देख सकते हैं सेक्शन पर बर्फ़ है, जो कि एक गलत साइन है। सेक्शन पर बर्फ़ नहीं आनी चाहिए Deep Freezer के अंदर, नहीं तो दोस्तों ये कंप्रेसर को ख़राब कर सकती है, इसकी लाइफ को कम कर सकती है। और आप ड्रायर को अवश्य बदलें, यह आपको ध्यान रखना है। कभी भी पुराने ड्रायर का इस्तेमाल ना करें और ऑयल को भी अवश्य बदलें। तो दोस्तों, ये थी कोशिश 300 लीटर के Deep Freezer के डाटा के बारे में। वीडियो को लाइक और Share कीजिए, चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। मैं आपको आगे भी ऐसे ज्ञानवर्धक वीडियो आपके लिए आता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।